आज हम आपको एक ऐसे किर्केटर की लव स्टोरी बताएंगे जिसमें अपनी माशुका को पाने के लिए देश से ही नाता तोड़ दिया और मुहबत की एक नई दास्तान को लिख दिया ये प्रेम कहानी है दक्षिन अफरीका के पूर्व किर्केटर इमरान ताहिर की जो किसे फिल्म की लव स्टोरी से कम नहीं है क्योंकि इसमें वो सब कुछ है जो दो सचे प्रेमियों के जीवन में होता है पाकिस्तान में जन्मे इमरान हमेशा से क्रिकेटर बनना चाहते थे लेकिन उन्हें एक शांदार क्रिकेट करियर और खुबसूरत हमसफर दोनों ही को पाने के लिए पाकिस्तान को हमेशा के लिए छोड़ना पड़ा अब आपको उस दौर में लिये चलते हैं जब दक्षिन अफरीका में अंडर 19 टीम के साथ दोरे के दोरान इमरान की मुलाकात सुमया दिलदार से हुई थी जो बाद में उनकी पत्नी भी बनी इस मुलाकात ने उनकी जिन्दगी को हमेशा के लिए बदल दिया सुमया जो उस समय भारतिय मूल की थी और एक पेशेवर मौडल थी उन्होंने शुरू में इमरान को सिर्फ एक दोस्त के तौर पर देखा लेकिन जब ये प्यार परवान चड़ा तो क्रिकेटर को भी अपना होश न रहा इमरान ताहिर पाकिस्तान लोटने के बाद सुमया को अपने दिमाग से निकाल नहीं पाए उनसे मिलने के लिए अकसर यातराए करने लगे अब दोनों उस दोर से गुजर रहे थे जब उनके बीच की गहरी दोस्ती कभी भी प्यार में बतल सकती थी और हुआ भी सेम यही सुमया ने भी समय के साथ उनके प्यार को पहचान लिया और यहां से दोनों ने एक दूसरे को डेट करना शुरू कर किया समय के साथ इमरान और सुमया का प्यार और भी गहरा हुता चला किया कहानी में असली ट्विस्ट तब आया जब दोनों ने शादी करने का फैसला किया उनके विवा के निर्णय ने दोनों के बीच मुश्किलें पैदा की इमरान क्रिकेट में पाकिस्तान का प्रतिनिधित्तों करने के लिए जगह ढूंड रहे थे जबकि सुमया किसी भी कीमत पर दक्षिड अफरीका नहीं छोड़ना चाहती थी इस रियल लाइफ लव स्टोरी के अहम पड़ाव पर कुछ वैसा ही हुआ जैसा फिल्मों में होता है आखिर में प्यार की जीत हुई और इमरान ने पाकिस्तान छोड़ कर दक्षिड अफरीका में बसने का फैसला किया और सुमया के साथ रहने लगे 2006 में दोनों ने शादी के बंधन में बंधने का फैसला किया बात में इम्रान ने दक्षिल अफरीकी नागरिकता भी प्राप्त कर ली अपने निजी जीवन के विवस्थित करने के बाद इम्रान को 2011 में साउथ अफरीका टीम के लिए डेब्यू करने का मौका भी मिल गया और उन्होंने फिर कभी भी पीछे मुढ कर नहीं देखा प्यार के लिए पाकिस्तान छोडने का फैसला उनके लिए फाइदे मंद ही साबित हुआ इम्रान ने साउथ अफरीका के लिए 20 टेस्ट, 107 वंडे और 38 टीटूंटी मुकाबले खेले हैं इसके लावा ताहिर दुनिया बर की लीग मुकाबलों में भी हिस्सा लेते हैं और खेलते हैं उन्होंने आईपिल में भी 69 मुकाबले खेले हैं आखरी आईपिल 2021 में उन्होंने CSK की ओर से खेला था यानि कि ये कहानी पूरी फिल्मी नजर आती है लेकिन जीत प्यार की होती है आपको कैसी लगी ये वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताए तब तक के लिए देखते रहें वनिडे हिदी